नमस्कार दर्शकों, बंधन समाचार में मैं हूं आपके साथ ऋचा वर्मा और अब हम बात करते हैं जिला बिजनौर के स्योहारा की, जहां ग्राम सदाफल में रामकथा का आयोजन किया गया। कथा में स्वामी नरेंद्रानंद महाराज जी मौजूद रहे। उन्होंने सभी को बताया कि क्षत्रिय जाति में जन्म लेने से कोई क्षत्रिय नहीं हो जाता। उन्होंने कहा कि उस व्यक्ति के कर्म भी क्षत्रियों जैसे होने चाहिए। भगवान राम असली क्षत्रिय थे। उन्होंने पृथ्वी पर राक्षसों का समूल नाश कर दिया और पृथ्वी को राक्षसों से विहीन कर दिया। क्षत्रिय जाति में हम जन्म तो ले लेते हैं, परंतु माया मोह और आपसी छोटे मोटे झगड़ों में उलझे रहते हैं। हम कभी नहीं चाहते कि हमारा प्रतिद्वंदी आगे बढ़े, उसे कहीं ना कहीं गिराने की सोचते रहते हैं। इस मौके पर कथा सुनने के लिए आसपास के गांव से महिला और पुरुष मौजूद रहे। महाराज जी ने कहा कि गुरु विश्वामित्र के साथ रहते हुए राम जी ने यज्ञ किए। उन्होंने उनका महत्व बताते हुए कहा कि यज्ञ करने से प्राणवायु शुद्ध होती है, वातावरण शुद्ध होता है, बैक्टीरिया और जीवाणुओं का नाश होता है। यज्ञ अपने आप में एक पवित्र और कल्याणकारी प्रक्रिया है। साथ ही उन्होंने कहा कि हमें भगवान श्री राम के आदर्शों पर चलना चाहिए तथा पीले कपड़े पहन लेने या अपने आप को भगवान कह देने से कोई भगवान नहीं होता। हमें इन प्रपंचों से बचना चाहिए और प्रभु श्री राम की आराधना करते हुए हमें अपना जीवन व्यतीत करना चाहिए। उन्होंने कहा कि हम यज्ञ और वैदिक संस्कृति से दूर होते चले जा रहे हैं, जबकि अमेरिका जैसे विकासशील देश इस पद्धति को अपनाते जा रहे हैं और यह पद्धति उनके लिए लाभकारी और कल्याणकारी सिद्ध हो रही है। इस मौके पर कुलदीप चौहान, देशबंधु चौहान, विनीत देवरा, बदर खान, देवेश राजपूत, मुकेश कुमार, अनिल कुशवाहा, यश चौहान सहित भक्तगण और क्षेत्र के गणमान्य लोग मौजूद रहे। और इसी के साथ जुड़े रहे बंधन समाचार के साथ।